नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि कल दोस्तों मैं अपने चैनल पर आपके लिए soldier general duty, soldier tradesman eighth standard और सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन पेपर लेकर आने वाला हूं। तो आप देख सकते हैं यहां पर दोस्तों ये आर्मी के रिटन एग्जाम यानी कि common entrance exam soldier general duty का क्वेश्चन पेपर है मेरे पास में, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपके लिए सोल्जर जनरल ड्यूटी और ट्रेड्समैन का जो है वो ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपके लिए दोस्तों ये कुछ हिदायतें हैं जो कि आपको पता होना बहुत ज़रूरी होती हैं, क्योंकि अगर आपको ये चीज़ें पता नहीं हैं तो आप क्वेश्चन पेपर में कितना भी अच्छा स्कोर करके आइए आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको बताते हैं कि आपको ध्यान में रखने वाली बातें उस समय क्या क्या होती हैं जब आप रिटन टेस्ट दे रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर होती है कि जब तक आपसे कहा ना जाए तब तक आप अपनी जो उत्तर पुस्तिका होती है उसको ना खोलें। अगर आपने ऐसा किया तो क्या होगा कि आपसे वो उत्तर पुस्तिका और आपसे पेपर छीन लिया जाएगा और आपके लिए डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। दूसरी दोस्तों ध्यान रखने वाली चीज़ ये भी होती है कि आपके यहाँ पर प्रश्न कितने होते हैं और आपके लिए कितने प्रश्न करने होते हैं और आपको न्यूनतम पासिंग स्कोर के लिए कितने मार्क्स की ज़रूरत होती है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एक पेपर में पचास प्रश्न होते हैं जिसमें न्यूनतम पैंतीस अंक प्राप्त करना आपको अनिवार्य होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप पैंतीस अंक अगर प्राप्त कर लेंगे तो आपके लिए ऐसा नहीं है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपका क्या होगा कि यहाँ पर आप पास हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों जो आजकल आर्मी में किसी भी ट्रेड्स में आप अगर भर्ती देख रहे हैं और आपके लिए अगर पासिंग मार्क्स चाहिए तो वो करीब सेवेंटी से ऊपर होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आजकल हर ट्रेड में मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है। तो मेरिट लिस्ट का मतलब ये होता है, मैं आपको समझा दूं कि अगर जैसे सौ नंबर का पेपर है तो सबसे ऊपर से लिया जाता है। अगर किसी के बानवे नंबर हैं तो बानवे वाले पहले ले लिए जाएंगे, उसके बाद में इक्यानवे, नब्बे, नवासी, अट्ठासी, सत्तासी इस तरह से। तो मेरिट लिस्ट पे ये निर्भर होता है कि किसका सिलेक्शन होगा किसका नहीं होगा, ठीक है। लेकिन आपको पासिंग मार्क्स पैंतीस होना चाहिए, ओके। उसके बाद में दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर हम अंक पद्धति, जिसको इंग्लिश में बोलेंगे हम सिस्टम ऑफ मार्किंग। तो अंक पद्धति यहाँ पर क्या होती है वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। यहाँ बात करते हैं हम अंक पद्धति की। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता चुका हूँ कि जो क्वेश्चन पेपर होता है वो सौ नंबर का होता है, पासिंग मार्क्स आपके लिए पैंतीस अनिवार्य होते हैं लाने के लिए, और ऑल क्वेश्चंस जो होते हैं वो आपके कंपलसरी होते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं होता कि यहाँ पर आप क्वेश्चन छोड़ देंगे। सौ के सौ क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों, सॉरी पचास के पचास क्वेश्चन आपके लिए कंपलसरी होते हैं, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन होता है आपका दस अंक का, ठीक है। तो दो अंक का, सॉरी, अगर आप पचास क्वेश्चन करते हैं तो आपके दो अंक के हिसाब से सौ नंबर का पेपर हो गया। तो आपका प्रत्येक सही उत्तर देने के लिए आपको दो अंक दिए जाते हैं, मतलब चाहे वो जी के हो, जी एस हो और चाहे मैथ हो, मतलब किसी भी तरह का जो आपका क्वेश्चन होगा, प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको प्रत्येक सही क्वेश्चन के लिए आपको दो दो अंक दिए जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों आर्मी में अभी कुछ दिनों से मार्किंग सिस्टम में माइनस मार्किंग भी इंक्लूड कर दी गई है। तो आप देख सकते हैं प्रत्येक गलत उत्तर के लिए जीरो पॉइंट फाइव अंक काटा जाएगा। तो अगर आप दोस्तों गलत उत्तर देते हैं तो यहाँ पर माइनस मार्किंग स्टार्ट हो चुकी है और जीरो पॉइंट फाइव की माइनस मार्किंग के हिसाब से आपके जो है वो अंक काटे जाएंगे। ठीक है, तो अगर आपने दो अंक दो क्वेश्चन गलत कर दिए तो आपके सही क्वेश्चन में से एक अंक काट लिया जाएगा। ओके, माइनस मार्किंग से बचने के लिए आपको क्या करना होता है कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है तो आप उसके लिए खाली छोड़ दें। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, मेरे पास में बहुत सारे ऐसे कमेंट्स भी आते हैं कि जिनमें बच्चे पूछते हैं कि सर अगर हम कोई भी क्वेश्चन खाली छोड़ देते हैं तो क्या उसका भी अंक कटता है? तो मैं उनको सही जवाब देता था, लेकिन आज उनके लिए मैं एक यहाँ पर प्रूफ लेकर आया हूँ जो कि आर्मी की तरफ से ही दिया गया है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है, उत्तर ना लिखने पर यानी कि खाली छोड़ने पर जीरो अंक है। मतलब ना ही आपको कोई अंश अंक मिलेगा, ना ही आपका कोई अंक कटेगा। अगर आपने खाली छोड़ दिया तो आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए क्वेश्चन अगर आपको आ रहा है, हंड्रेड परसेंट आप श्योर हैं, तभी आप क्वेश्चन पर टिक मारिए और उसका आंसर दीजिए। अगर आप थोड़ा सा भी कन्फ्यूज हैं तो उस अंक को छोड़ दीजिए। उस क्वेश्चन को आप छोड़ने से क्या होगा कि आपके जो सही अंक है वो नहीं कटेगा। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों एक ध्यान रखने वाली बात ये भी होती है कि उत्तर पुस्तिका में कोई भी ऐसा निशान न लगाएं जिससे आपकी पहचान हो सकती है। ऐसा पाए जाने पर आपको अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। तो कोई भी ऐसा निशान नहीं लगाना है उत्तर पुस्तिका पर आपके लिए जो ओ एम आर सीट मिलती है जिस पर आप आंसर लिखते हैं, जिससे आपकी पहचान हो सके। अगर ऐसा पाया गया तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। ठीक है, लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यहाँ पर क्या है पूरा पेपर दिखा देना चाहता हूँ एक झलक में। उसके बाद में हम एक एक पॉइंट पे अच्छी तरह से नज़र डालेंगे। ठीक है, ये हो गया। सबसे ऊपर हम जी डी की बात कर रहे थे, ये ट्रेड्समैन हो गया टेंथ स्टैंडर्ड का, और यहाँ पर दोस्तों नीचे जो है वो ये टेंथ एट्थ स्टैंडर्ड का ट्रेड्समैन का पेपर हो गया। ठीक है, अभी हम इसका आपको पेपर दिखा देते हैं एक नज़र में। ये हो गया दोस्तों indicative questions for soldier general duty oblique soldier tradesman के लिए। तो इस टाइप के आपके जो पेपर होता है, ये पूरा पेपर मैं आपके लिए बताऊंगा दोस्तों, लेकिन बस ऐसा हो सकता है कि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाए तो आपके लिए पार्ट सेकंड के लिए इंतजार करना पड़े, लेकिन चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड दोनों ही वीडियो मैं आज के आज ही पब्लिश कर दूंगा। ठीक है, तो आपके लिए बिल्कुल भी इंतजार नहीं करना है, आपको आज आज ही दोनों वीडियो मिल जाएंगी। लेकिन ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए इस वीडियो को मुझे दो पार्ट में करना पड़ेगा। तो दोस्तों हम यहाँ तक पहुँच गए थे, उसके बाद में हम बात कर लेते हैं।
जो मेन मेन पॉइंट्स है केवल मैं आपको वही बताऊंगा, वहाँ की आपका टाइम ख़राब करने का मेरा कुछ वो नहीं है। तो इतनी चीज़ें हो गई, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सोल्जर ट्रेड्समैन का है, इसके लिए भी आपको पचास अंक हो पचास प्रश्न होते हैं आपके लिए। यहाँ पर दोस्तों बत्तीस अंक प्राप्त करने अनिवार्य होते हैं। लेकिन जीडी में क्या था मैं आपको दिखा देता हूँ। जीडी में आपके लिए पास होने के लिए पैंतीस अंक प्राप्त करना अनिवार्य था सौ में से, ठीक है। और ट्रेड्समैन टेंथ स्टैंडर्ड में क्या है आपके लिए, मतलब जो टेंथ पास करके जो ट्रेड्समैन की भर्ती देखते हैं उनके लिए दोस्तों प्रत्येक मतलब जो पास होने के लिए पासिंग मार्क्स है वो बत्तीस मार्क्स है। मतलब आपके लिए बत्तीस अंक सौ में से बत्तीस अंक प्राप्त करना अनिवार्य है, तभी आप पास हो पाएंगे। माइनस मार्किंग दोस्तों ट्रेड्समैन में भी होने लगी है आजकल, तो जीरो पॉइंट फाइव मार्क्स की जो है वो आपकी माइनस मार्किंग होगी, ठीक है। उसके बाद में हम नीचे स्क्रॉल करके मेन मेन पॉइंट्स पर नज़र डालते हैं, बाकी तो सब सेम ही है। उसके बाद में दोस्तों हम आते हैं tradesman tenth sorry eighth standard पे, ठीक है। तो अगर एट्थ स्टैंडर्ड की हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको पास होने के लिए बत्तीस अंक की ही ज़रूरत होगी, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न आपका दो अंक का होगा, माइनस मार्किंग इसमें भी होगी आपकी, जीरो पॉइंट फाइव अंक आपका काटा जाएगा गलत उत्तर लिखने पे, यही है, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो करीब सात से आठ मिनट की हो चुकी है, तो इसलिए मैं क्या करूँगा आपके लिए जो ये पेपर है यहाँ पर जो दिया गया है, यहाँ से ये जो पेपर है दोस्तों मैं आपके लिए अभी सेकंड वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो आप सेकंड वीडियो में ये पूरा पेपर हम डिस्कस करेंगे कि कितने नंबर के किस सब्जेक्ट से कितने नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। मतलब इसमें मैं आपको पूरा का पूरा पेपर बिल्कुल ओरिजिनल पेपर दिखाने वाला हूँ। ये पेपर देख के दोस्तों आपको बिल्कुल भी आइडिया लग जाएगा, बिल्कुल आइडिया लग जाएगा कि आपका जो पेपर होता है वो कैसा होता है। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, इसके बारे में हिंट्स दे देता हूँ। इसमें तीन सेक्शन होते हैं। सेक्शन ए में होता है दोस्तों जनरल नॉलेज, ठीक है, जिसमें आपके लिए, और सेक्शन बी सेक्शन बी होता है जनरल साइंस, ठीक है, और सेक्शन सी होता है आपका मैथ, ठीक है। तो इस टाइप के आपके जो हैं वो प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करिए, अभी एक घंटे बाद आपके लिए नेक्स्ट वीडियो भी मिल जाएगी। लेकिन तब तक आप क्या करें, हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो उम्मीद करता हूं दो दो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें।